हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के डी QAS CLASSES में। ALP टेक्नीशियंस की एक्सपेक्टेड डेट आउट हो चुकी है, ये 25 नवंबर को एक्सपेक्टेड है, ये दिसंबर में एक्सपेक्टेड है 2024। तो भाई मैं जो है 2018 में जो ALP और टेक्नीशियंस की जो क्वेश्चंस पूछे गए थे cbt-01 में, वो PYQ डिस्कस कर रहा हूँ। और आप मुझे बताना कि जो एक घंटे में आपको PYQ क्वेश्चन करना है, 75 क्वेश्चन हम लोग सब सारे क्वेश्चंस करेंगे। यहाँ पर जो मैथ्स का पोर्शन होगा और रीजनिंग का पोर्शन होगा, जब वो क्वेश्चंस आएँगे आप वीडियो को पॉज करके उसको सॉल्व करना और आगे बढ़ना। बाकी जो जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस पूछे गए होंगे इस पर और आपके जो जनरल साइंस के क्वेश्चंस पूछे गए होंगे, तो वो सारा क्वेश्चंस मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा। प्लस करंट अफेयर्स का जो टॉपिक से पूछा गया होगा वो टॉपिक आपका कवर है कि नहीं, तो ये बहुत ही आपके लिए बेनिफिट होने वाला है कि सारे 75 क्वेश्चंस जो आपके पूछे जाए गए थे पिछले साल 2018 में, वो बहुत ही कम टाइम में आपका रिविजन हो जाएगा। तो भाई वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना और अगर लगे कि इस तरह का डिस्कशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है तो फीडबैक देना, फिर इसको हम लोग कंटिन्यू करना चाहेंगे, ठीक है। तो ये देखो, ये क्वेश्चन, ये जो आपका सेट है, ये आपका टेस्ट का डेट है आपका 9 आपका अगस्त में पूछा गया था 2018 में। आगे बढ़ते हैं। अब ये देखो, ये रीजनिंग का क्वेश्चन आपको बताना है कि यहाँ पे एक कुछ इमेज देकर रखा है, बोला कि अगर इसको घुमाया जाए तो भाई इन चारों में से कौन सा इमेज निकलेगा। तो ये क्वेश्चन आप लोग को, अ, ज़्यादा ही मतलब सॉल्व कर पाओगे कम टाइम पे, तभी जब घर पे ज़्यादा प्रैक्टिस करो, टेस्ट लगाओ, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको डी यहाँ पे दिख रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया हुआ कि the SI unit of resistance, प्रतिरोध की एसआई मात्रक क्या होती है? तो ये होती है इसकी ओम होती है। न्यूटन किसकी मात्रक होती है ना, फोर्स की होती है, बल की होती है। बल इक्वल टू मास गुना एक्सेलरेशन, और जी होती है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जिसकी वैल्यू होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि negative acceleration is in the opposite direction of. Negative acceleration का एक टर्म आता है जिसको हम लोग नकारात्मक त्वरण बोलते हैं, इंग्लिश में रिटार्डेशन बोला जाता है। रिटार्डेशन के मतलब जहाँ पे वेलोसिटी कम हो रही होगी, क्योंकि त्वरण बराबर क्या होती है, वेलोसिटी बटे टाइम। तो वेलोसिटी के जो डायरेक्शन होता है उसको अपोजिट डायरेक्शन में आपका निगेटिव एक्सेलरेशन होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा वेलोसिटी, ठीक है। फोर्स तो आपको मैंने बताया मास इंटू एक्सेलरेशन। मोमेंटम जो होता है ये होता है मास इंटू वेलोसिटी, क्लियर है। क्वेश्चन है कि 1 किलोवाट आवर इक्वल टू कितना होगा। तो देखो 1 किलोवाट आवर पूछा ना, तो किलो मतलब ten to the power three हो गया, वॉट मतलब जूल पर सेकंड, और आवर को अगर हमको एक घंटे को अगर हमको सेकंड में कन्वर्ट करना तो एक घंटा बराबर 3600 सेकंड, तो ये सेकंड सेकंड कट जाएगा। और यहाँ पर अगर डेसिमल लगाएँगे तो यहाँ पर ten to the power three है और यहाँ पर टेन टू द पावर, ये ten to the power six हो जाएगा और ये 3.6 और यहाँ बचेगा क्या, जूल। तो 1 kilowatt hour equal to three point six into ten to the power six joule, इसका ऑप्शन होगा 4। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is the last element in Newlands law of octaves classification. भाई जो पीरियोडिक टेबल है उससे एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, इसलिए आपको इसको अच्छे से करके जाना है। इसमें 7 पीरियड होते हैं, ठीक है, और 18 ग्रुप्स होते हैं। तो अकॉर्डिंग टू न्यूलैंड्स लॉ जो होता है, सबसे अंतिम तत्व का जो नाम होता है वो थोरियम होता है, क्लियर है।
क्वेश्चन है कि अब ये देखो ओलंपिक का क्वेश्चन है करंट अफेयर्स का, तो आप लोग जो ओलंपिक अभी हुआ है तो ओलंपिक से आपका क्वेश्चन पेरिस ओलंपिक वाला जो हमारे इंडियन ने जितने भी मेडल जीते थे, सबसे टॉप पे कौन रहा है, कौन सी कंट्री, ठीक है, सेकंड पे कौन रही थी, थर्ड पे, और इंडिया कितने नंबर पे रही है, और इंडिया के जो प्लेयर्स है कौन सा प्लेयर कौन सा मतलब गेम खेला है और किसने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, किसने अपना सिल्वर जीता है, तो उसका भाई आपका नोट्स प्रॉपर होना चाहिए ओलंपिक गेम का। Which of the following is not a triangular number, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक ट्रायंगुलर नंबर नहीं है, त्रिभुजाकार संख्या नहीं है, क्लियर है। Which gas is released when water is added to the bleaching powder, पानी को ब्लीचिंग पाउडर में जब हम लोग मिलाते हैं तो कौन सी गैस निकलती है? पानी मतलब भैया एच टू ओ नॉर्मल सी, और ब्लीचिंग पाउडर मतलब C A O C L two, तो क्लोरीन गैस निकलती है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं भाई, which of the following is true, इसको पोज करना है और बताना है भाई कि इसमें कौन सा ऑप्शन चारों में से सही दिया हुआ है, तो ये आप लोग खुद करोगे। और ये जो अल्फ़ाबेटिकल में दिया हुआ रहता सीक्वेंस, तो यहाँ पे पूछा कि कौन सा आगे सीक्वेंस बनेगा, तो आपको पता है कि पहला ए से लेके जेड तक, वन से लेके ट्वेंटी सिक्स जो आपके अल्फ़ाबेट होते हैं, इन सभी लेटर को जो है आपको नंबर पता होना चाहिए कि एस जो होता है ये नाइनटीन होता है, बी जो होता है ये ट्वेंटी टू होता है, तभी जाकर जल्दी आंसर दे पाओगे, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में एस मतलब नाइनटीन, टी मतलब ट्वेंटी, यू मतलब ट्वेंटी वन, we मतलब ट्वेंटी टू, तो यहाँ आगे क्या होगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री मतलब डब्लू। तो इस तरीके से क्वेश्चन इसको सोल्व करना होता है। पॉज करके आप लोग सोल्व करो, इस क्वेश्चन को भी पॉज कर लो और फिर सॉल्व करो, आप लोग को आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, ताकि आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी जल्दी से जल्दी रिवाइज कर सकते हो। इस क्वेश्चन में पूछा गया कि निम्न में से किस संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या है, तो आप लोग देखो अपरिमेय संख्या निकालने के फॉर्मूले भी होते हैं। इसमें पूछा गया कि अलैंगिक प्रजनन लैंगिक प्रजनन से भिन्न होता है, और अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि इसमें जो नए जीव जनक माता पिता के समान होते हैं, जो the new organisms are genetically identical to the parent, ये होता है किसमें, अलैंगिक प्रजनन में ये चीज़ होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा क्या, थ्री हो जाएगा। अब इसमें दिखा तीन पिक्चर देके दिया गया, बताओ कि भाई इस पिक्चर को देख के क्या समझ में आ रहा है, भाई एक मेडल मिल रहा है, एक ट्रॉफी मिल रहा है, तो यहाँ सब मिलके क्या मज़े मौज काट रहे हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा भाई कि यहाँ पे क्या हो रही है, सेलिब्रेशन हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपका माइंड मतलब चेक कर सकता है कि भाई हाँ आप अलग कुछ सोच पाते हो कि नहीं। ये क्वेश्चंस देखो यहाँ पे एस आई सिंपल इंटरेस्ट और compound interest very important because two to three questions railway जो यहाँ से पूछा है पूछती ही है, इसलिए ये टॉपिक भाई अच्छे से कर लेना, वीडियो को पॉज करो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। अगला क्वेश्चन है the reflector of a search light, तो सर्च लाइट जो होता है उसमें कौन सी ग्लासेस होती है भाई, मतलब दर्पण, तो इसमें कनकेव मिरर, अवतल दर्पण, ठीक है। ये कौन सी दर्पण है, ये आपका उत्तल दर्पण है और ये अवतल दर्पण है।
Nodes of Ranvier are microscopic gaps found within. Ranvier के नोड्स सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो माइलिनेटेड एक्सोन में पाया जाता है। ये भाई किस टॉपिक के क्वेश्चन से आप लोग इसको थोड़ा सा देखो, ठीक है। अब यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया गया पार्टनरशिप के बारे में, आप लोग को पता होगा कि profit is directly proportional to investment into time. ज़्यादा टाइम ज़्यादा प्रॉफिट, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा प्रॉफिट, इसी रेशियो पे जो होता है सारे क्वेश्चंस बनते हैं। आप इस क्वेश्चन को पॉज करो और यहाँ पे वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे कि by which of the following are metals of high reactivity extracted from purified molten ore. निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रकृतिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है, ठीक है। तो हमें पता है कि मोल्टन ओर, हमें जो हम लोग खनन करते हैं तो वहाँ से खनिज निकलता है, खनिज को हम लोग बोलते हैं क्या, मिनरल बोलते हैं, ठीक है। और वो मिनरल जिस मिनरल से हम लोग धातु बना सकते हैं, मतलब मेटल बना सकते हैं, उस मिनरल, उस मिनरल को हम लोग क्या बोलते हैं, ओर बोलते हैं, अयस्क बोलते हैं। तो अयस्क जो रहता है जिससे हम लोग किस प्रोसेस से उसको द-, अ, मतलब अयस्क आपको हो, हो गया, इसको हम लोग धातु बनाएंगे तो किस प्रक्रिया, प्रक्रिया के भी, अ, तहत बनाएंगे, तो इलेक्ट्रोलाइसिस की जो प्रक्रिया होती है उसके तहत हम लोग जो है धातुओं का निष्कासन किया जाता है। क्लियर है, इलेक्ट्रोलाइसिस इसका आंसर हो जाएगा। इसमें दिया गया select the option that is related to the third figure in the same, that is related to the third figure in the same way the second figure is related to the first figure. तो सेकंड है यहाँ पे फर्स्ट, तो भाई थर्ड किससे रिलेटेड होगा, तो यहाँ पे दिख रहा है कि एक रिंग जो है यहाँ पे आपका दिखाया गया हाथ, तो भाई रिंग जो है ये उंगलियों में पहनेंगे तो ये क्राउन जो है ये कहाँ पे लगाओगे ना भैया, माथे पे लगाएंगे। देखो माथा का पिक्चर है कहीं पे दिया हुआ। अब यहाँ पे क्या, find two digit number which is exactly three times the product of its digit, कि एक ऐसा दो डिजिट का नंबर निकालना है, ठीक है, which is exactly three times the product of its digit. तो दो डिजिट जो है अगर इसको हम लिखना चाहते हैं क्या लिख सकते हैं, टेन एक्स प्लस वाई। तो ये जो find the two digit number which is exactly three times the product of its digit, तो थ्री टाइम जो है वो किसके आपका हो जा रहा है, प्रोडक्ट का हो जा रहा है, ठीक है, तो ऑफ इट्स डिजिट, तो एक्स इंटू वाई, क्लियर है। तो इस क्वेश्चन को आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पे ज़्यादा कंसेप्ट नहीं लगाना है, यहाँ पे हमको चेक करना है कि एक ऐसा डिजिट निकालना है कि जो थ्री टाइम्स हो जाएगा इन दोनों डिजिट के बराबर। तो वन इंटू टू, तो ये one into two two, two three six नहीं होगा। अड़तालीस है तो अड़तालीस को हम लोग क्या थ्री और फोर इंटू फोर आठ चार बत्तीस, भाई तो बारह या छत्तीस ये भी नहीं है। चौबीस को देखते हैं तो थ्री और चार दूनी आठ, तो ये आठ या चौबीस, तो यही तो पूछा था इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा थ्री। क्लियर है।
अब यहाँ के एज ऑफ फरवरी, अब यहाँ पे आईपीएल का भाई क्वेश्चन पूछा गया है कि कोलकाता बेस्ड आईपीएल टीम जो है कोलकाता नाइट राइडर्स, तो फरवरी में जो हुआ था उसका मालिक कौन था? तो भाई आप लोग को पता शाहरुख खान था, तो पूछ सकता है कि अभी जो पिछला आईपीएल हुआ था उसका विनर कौन था, उसका रनर अप कौन रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके करंट अफेयर्स में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे बोल, इसको आप पॉज कर लो अच्छे से वीडियो को और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, ठीक है, क्योंकि हर एक इस तरह के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी सॉल्व करवा करवाएंगे तो भाई टाइम ज़्यादा लग जाएगा आपका। क्वेश्चन अगला है कि by which legislation India and Pakistan divided into two independent nation. हमें पता है कि भारत जो है वो दो देशों में बट गया था, लेकिन ये पूछ रहा भैया कि किस संवैधानिक कानून के तहत ये बटा था, तो ये इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के द्वारा जो है ये क्या किया गया था कि दो मतलब देशों में बट गया था अपना कंट्री। इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर आंसर। अब इस तरह क्वेश्चंस पूछा जाते हैं भाई कि दो स्टेटमेंट दिया हुआ रहेगा और इस स्टेटमेंट को सही मानना है, ये इस स्टेटमेंट को अपने ध्यान में रख के दो कंक्लूजन देंगे और पूछ लेंगे भाई बताओ कि कंक्लूजन कौन सा सही है कि नहीं है, तो ये अपने तरीके से देखो और इस क्वेश्चन को भाई सॉल्व करो। Which of the following, uh, which of the numbers are given below is the square root of 15376। तो भाई स्क्वायर रूट कैसे किसी का निकालते हैं नहीं निकालते हैं, इसका फॉर्मूला आप लोग को पता होना चाहिए। क्लियर है। अब यहाँ पे पूछा गया है कि select the option correct mirror image पूछा गया है, ठीक है। इसका हेल्दी का जो है mirror image, image of the given word when the mirror is placed horizontally below the word, यहाँ इसके मतलब यहाँ पर रख दिया गया है, तो किस तरीके का जो है आपको लेटर देखने को मिला। एच और ई में देखो कोई चेंज नहीं है, ए तो उल्टा हो जाएगा, एल भी उल्टा हो जाएगा, टी उल्टा हो गया, एच तो वैसे ही दिखेगा, वाई उल्टा हो गया। तो भाई इस तरीके से पूछा गया आंसर इसका क्वेश्चन। फिर यहाँ से एक स्टेटमेंट दिया गया है और, और यहाँ पे आपको एजम्पशंस दिया गया है, ठीक है, तो आपको इन दोनों को ध्यान में रख के आपको आंसर करना है। अगला क्वेश्चन क्या है कि when a number of resistors are connected in a series in a circuit the value of current. हमें पता है कि जब नंबर ऑफ रजिस्टर इस तरीके से रेजिस्टेंस लगे होंगे सीरीज में तो करंट क्या होता है ना, करंट भाई I one is equal to I two equal to I three, current जो रहेगा इसमें क्या रहेगा, सेम रहता है। V is equal to R I आप लोगों ने पढ़ा होगा। जब रेजिस्टेंस क्या रहे श्रेणी में दिया हो, सीरीज में दिया होगा तो क्या होगा, यही क्वेश्चन पूछा था यहाँ पे, रिमेन्स द सेम रहेगा। क्लियर है। और अगला क्वेश्चन है देखो यहाँ पे क्वेश्चन ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन भाई इससे पूछा भी जाता है कि अ कन्वेक्स मिरर, एक उत्तल दर्पण देकर रखा हुआ है जिसकी फोकल लेंथ जो है वो आपको focal length F in air is immersed in a liquid निकालना है आपको, जिसमें ये आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देकर म्यू देकर रखा हुआ था, focal length of the mirror in a liquid will be कितना होगा। आपको फॉर्मूला याद है कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करो क्योंकि ऑप्टिक्स से भी आपको दो क्वेश्चन आते ही हैं।
ये क्वेश्चन देकर रखा हुआ है कि भाई select the answer figure that fits in the blank space in the given problem. मतलब इसमें जो है आपके आ, कौन सा ऐसा जो है एक दो तीन चार, इन चारों में से ये एक फिट हो सकता है, तो आपको देख के यहाँ पे बताना है। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। एन एच फोर का whole two S O four, how many atoms are present in a N H four whole two S O four molecule. ठीक है, तो देखो नाइट्रोजन एक एटम है, एन टू मिला के कितने आपके दो एटम हो जाएँगे। अब यहाँ पे देखो एच फोर मतलब चार गो हाइड्रोजन और नाइट्रोजन पाँच एटम, और यहाँ बाहर में आपको लगा हुआ टू मतलब फाइव गुना टू, तो ये दस एटम हो गया। फिर है सल्फर एक, दस एक ग्यारह, और ऑक्सीजन के चार एटम, तो ये ऑक्सीजन के चार एटम मिलकर बन गया पंद्रह एटम टोटल यहाँ पर दिया हुआ है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग आगे बढ़ते हैं। आई होप आप लोग को भाई मज़ा आ रहा होगा, सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे revision भी हो जा रहे हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है बहुलक और माध्यिका के बीच में पूछा जाता है, बहुत ही ज़्यादा ये फेमस क्वेश्चन है कि in the difference between the mode and median is two, then the difference between the median and mean कितना होगा। इसका एक बहुत ही मतलब फॉर्मूला एक इसका यूज़ होता है। देखते हैं भाई कितने लोगों को आप लोगों का फॉर्मूला याद है, नहीं है तो भाई फॉर्मूला जाके देखो और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। ठीक है, फिर ये आर्गूमेंट वाला क्वेश्चन देख सकते हो। आर्गूमेंट और एजम्पशन बहुत ज़्यादा आप पूछे जाते हैं, तो जब एग्जाम हॉल में रहो तो भाई इस क्वेश्चन को अच्छे से आर्गूमेंट को पढ़ना है और एजम्पशन को ध्यान में रखते हुए आंसर देना, अदरवाइज गलती करोगे। तो momentum is the measure as the product. तो अभी आपको मैंने बताया था कि मास गुना वेलोसिटी का प्रोडक्ट होता है, तो इसका मात्रा कितना हो जाएगा, मास मतलब केजी हो जाएगा और वेलोसिटी मतलब मीटर पर सेकंड, तो केजी मीटर पर सेकंड जो है मोमेंटम संवेग की मात्रा हो जाएगी। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे फिर देखो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ गया, फिर इसको आप यहाँ पे एक पॉज करके इसका अपने हिसाब से आंसर दे सकते हो क्या होगा। फिर यहाँ क्वेश्चन है कि who is the author of the book the association of small bombs which is currently shortlisted for the international Dublin literary literary award. देखो यार अवार्ड अवार्ड तो बहुत सारे हैं, मतलब हमारे जैसे अभी दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है भाई बताइए, जो मिथुन चक्रवर्ती को दिया जा, जा रहा है। और ये बहुत सारे जो अवार्ड फंक्शन होते हैं उसको आपको ध्यान में रखते हुए भाई क्वेश्चन करंट अफेयर्स के बनते हैं यहाँ पे। अब फिर देख लो यहाँ पे पूछ लिया है कि द इंटरेस्ट अर्न ऑन इतना at the rate of five percent simple interest per annum for six year would be. तो इतना में हमको सिंपल इंटरेस्ट बताना है कि पाँच कितना होगा, तो सिंपल इंटरेस्ट सबको पता है भाई, प्रिंसिपल मूलधन मतलब सोलह सौ, दर दे के रखा हुआ पाँच परसेंट, टाइम छः साल बटे हंड्रेड, तो ये दो जीरो खत्म, सोलह पच्चे आपका हो गया अस्सी, अस्सी छः के चार सौ अस्सी आपका आंसर हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, देख सकते हो, इससे आपका टाइम सेव होता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है भाई कि plants that do not have a differentiated plant body belong to the group. वे पौधे जिनमें पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं वे थेलोफाइटा समूह से संबंधित है। क्लियर है?
अब यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन दे दिया है, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, ठीक है। तो इसमें दिख रहा होगा आपको कि फाइव फोर को उल्टा लिखा गया, सात सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। तो यहाँ पर भी एक कुछ आपका मतलब सिंपल सी बात है, इस क्वेश्चन में आपको दिमाग लगाना है कि ये तीनों में कौन सा ऐसा कंसेप्ट फॉलो हुआ है जो इसमें भी जो है फॉलो होगा, ठीक है। तो आप अपना दिमाग लगाइए और आंसर दीजिए, पॉज करिए वीडियो को। और अब इसमें भी है कि ये क्वेश्चन देकर रखा हुआ है, ये भी आपका हाइट एंड डिस्टेंस वाला क्वेश्चन है कि एक तेरह मीटर लंबी एक सीढ़ी एक खिड़की तक पहुंचती है जो सड़क के किनारे एक ज़मीन से बारह मीटर ऊपर है, ये तेरह मीटर है, ये ज़मीन हो गया। तो उसके पाद से उसी, तो उसके पाद को उसी बिंदु पर रखते हुए सीढ़ी को सड़क के दूसरी ओर से लगाया जाए तो ये खिड़की तक पाँच मीटर ऊंचाई तक पहुंचती है। सड़क की चौड़ाई ज्ञात करना है। तो भाई ये सड़क की चौड़ाई को आप ज्ञात करके बताइए। जब सीढ़ी को इधर लेके जाते हैं तो ये ओनली पाँच मीटर तक पहुंचती है, तो ये वाली और ये वाली मिला के सड़क की चौड़ाई होगी जो आपको बताना है। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो पॉज करो वीडियो, इसका आंसर दो यार, तब ना ऐसे कंसेप्ट क्लियर होंगे आपके। अगला क्वेश्चन है कि an increase in the price of which of these products will have a ripple effect in increasing the price of many products thereby resulting in inflation. भैया मतलब बोल रहा है कि ये चार में से कौन सा ऐसा एक प्रोडक्ट दिया हुआ है जिसको बढ़ने से भैया इन्फ्लेशन महंगाई बढ़ जाएगी। तो हमको पता भाई पेट्रोल जो होता है, कोई भी सामान एक जगह से दूसरे जगह जाता है ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से, और गाड़ियाँ में यूज़ होती है पेट्रोल, पेट्रोल का दाम भाई बढ़ेगा तो डेफिनेटली नो डाउट कि इन्फ्लेशन जो है बढ़ेगी। क्वेश्चन दिया हुआ है कि ये क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये सब ट्रेन वाला, कि ये ट्रेन जो है दस सेकंड लेती है कि किसी ब्रिज जिसकी length hundred metre travelling at nineteen K P, find the length of the train in metre. तो इस केस में जब हम लोग लिखते हैं ना कि velocity is equal to distance बटे टाइम लिखते हैं, तो यहाँ पे वेलोसिटी जो है इसका नाइन्टी किलोमीटर पर आवर, तो उसको मीटर पर सेकंड में करने के लिए फाइव बाई एटीन, ठीक है, five eighteen is equal to distance होता है कि भाई पूछा इसने ट्रेन की कितनी लेंथ की ट्रेन है, तो इसमें जो डिस्टेंस होता है टोटल वो भाई प्लेटफॉर्म का जो है ब्रिज का या प्लेटफॉर्म का कितनी लेंथ है plus length of the train, ठीक है, अपॉन टाइम है दस सेकेंड, क्लियर है। तो भाई इसको सोल्व कर करोगे तो भाई अठारह पच्चीस नब्बे पाँच पचास पच्चीस और दस दो सौ पचास में इधर एक सौ आ जाएगा, तो एक सौ पचास मीटर की ट्रेन थी जो हंड्रेड मीटर की ब्रिज को दस सेकंड में पार कर जाती है। क्लियर है। अब अगला क्वेश्चन देखो यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन से पूछा जाता है कि चार K G object is moving horizontally with a speed of five metre per second to increase its speed to ten metre per second the amount of net work required to be done on this object is. मेरे दोस्त हिंदी में भी पढ़ते हैं कि चार किलोग्राम भार की एक वस्तु की क्षैतिज दिशा में पाँच मीटर प्रति सेकंड की गति से बढ़ रही है, इसकी गति दस मीटर प्रति सेकंड तक बढ़ने के लिए इस पर क्या गया कार्य। तो हमें पता है कि work is equal to force into क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। होता है कि नहीं भाई, कि, कि अगर वो उसको दस, तो इस क्वेश्चन का आपको यहाँ पे जवाब देना है। तो फोर्स इज इक्वल टू होता है mass into to increase speed ten metre per second, amount of work required to be done on this object. तो ये आंसर आपको यहाँ, तो हमें यहाँ पे समझ में आया कि भाई कोई एक ऑब्जेक्ट जो चार के जी का है वो पहले पाँच मीटर से ट्रेवल कर रही है, फिर वो दस मीटर से ट्रेवल कर जाएगा, तो वर्क रिक्वायर्ड कितना करना पड़ेगा। तो हमें पता है कि वर्क रिक्वायर्ड, वर्क की मात्रा क्या होती है, जूल होती है। तो ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो जाएगा वर्क जो यहाँ पे निकल के आएगा। तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, one by two M V two square minus V one का स्क्वायर होगा। तो is equal to one by two mass दे के रखा हुआ चार के जी, वी टू मतलब दस मीटर पर सेकंड, तो दस का स्क्वायर मतलब हंड्रेड माइनस वी वन मतलब फाइव का स्क्वायर मतलब पच्चीस। तो इसको सोल्व करोगे तो दो दूना चार और हंड्रेड में से पच्चीस गया तो पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ जूल इसका जो है वर्क निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब ये सब क्वेश्चन देखो भाई, उम्र का भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कि सेवन ईयर्स फ्रॉम नाउ, अब से सात साल बाद विराट मोहिंदर से दो, दोगुना बड़ा होगा। तो भाई ये भाई विराट भी है, मोहिंदर एम है, ठीक है। तो आज से सात साल बाद विराट मोहिंदर से, अभी मान लेते हैं कि अभी वीरेंद्र विराट के एज भी है, अब महेंद्र का प्रेजेंट एज एम है, तो जो सात साल बाद बोलेगा तो भाई विराट मोहिंदर से दोगुना बड़ा हो जाएगा। तो विराट जो है सात साल बाद मोहिंदर से दोगुना बड़ा हो जाएगा। समझ में आया, सात क्यों जोड़ दिए, तो यहाँ से एक इक्वेशन निकलेगा, V minus two M is equal to सात दूनी चौदह माइनस सात equal to seven equation one. उसके बाद बोल रहा पाँच साल पहले मोहिंदर की आयु, पाँच साल पहले मतलब मोहिंदर में पाँच साल घटा दो, उसकी जो आयु थी विराट की आयु के दो बाई फाइव से एक वर्ष कम थी, तो दो बाई फाइव तो विराट भी पाँच साल पहले चला गया, जो उस टाइम ये विराट की आयु पाँच साल में जो हो रही थी टू बाई फाइव, विराट की आयु जो टू बाई फिफ्थ से एक वर्ष माइनस वन। तो ये ऑप्शन यहाँ पे इसको इक्वेशन टू बनाओ, दोनों को सॉल्व करो और आंसर ले लो, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Who is the chairman of the economic advisory, तो ये सब सारे भी आपको करंट अफेयर से क्वेश्चन इस तरह पूछा जाता है भाई कि चेयरमैन कौन है, सेबी का चेयरमैन है कौन है, पूछ लिया जाएगा अभी आपको। और भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का चेयरमैन, इसरो का चेयरमैन कौन है, डीआरडीओ का कौन है, बार्क का कौन है, ये आपको याद होना चाहिए। Which of the following acids are present in red ants, हम लोग को बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि लाल चींटियों में भैया फॉर्मिक एसिड होती है। इस क्वेश्चन को आपको करना है, ठीक है, देखते हैं भाई कर पाते हो कि नहीं। पॉज करो वीडियो को और सॉल्व करो। Name the metal that can be easily cut with knife. हमें पता है कि भाई सोडियम जो होता है क्लास एट नाइन टेन जब भी आपका मतलब खुल गया होगा ज्ञान के चक्षु, तो सोडियम जो एक ऐसा एलिमेंट होता है जो तत्व होता है जो आपका चाकू से काटा जा सकता है। अब मुझे ये बताना भाई यार कॉपर की जो है एटॉमिक नंबर कितनी होती है, एल्यूमिनियम की कितनी होती है, क्लियर है, बताना मेरे को ज़रा। सोडियम की ग्यारह होती है, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पे रिलेशन वाला भी एक क्वेश्चन यहाँ से पूछता भैया कि फोटो एक दे देगा, उसको देखना है कौन क्या है नहीं है, इसको भी सॉल्व करो यार वीडियो पॉज करके। अब यहाँ पे फिर आपका स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन दिया हुआ है। एम डी सी ओ पूछ लिया इलाहाबाद बैंक का, तो भाई आप एस बी आई वगैरह कम से कम याद करके जरूर जाना। फिर ये स्टेटमेंट का क्वेश्चन, मतलब स्टेटमेंट का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछा गया था यार। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है select the related word pair from the goose following options. Goose हंस हंसो, तो उसी तरीके से भाई पतलून और पतलूनों, ये क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। तो ऊपर दिए गए अनुक्रम का उपयोग करके खाली स्थान को भरना है। तो ए बी सी, ठीक है, ए बी सी को दिया गया भैया क्या एट द रेट और स्टार और टू, तो एस एच जो एस सॉरी जो डॉलर हैच और ई, तो भाई डॉलर कहाँ पर है देखो डॉलर, और इसके बाद हैच कहाँ पे, यहाँ पर है ई। तो आपको नहीं लग रहा है कि ए, ए जो है इसकी जितनी नंबर है ये इधर अपोजिट आ रहा था, बी भी देखो इसका अपोजिट है, सी जो है इसका अपोजिट है। अब देखना है हम लोगों को कि यहाँ पर जो है आपकी जो ये साइन वाला ये वाला, तो ये चौथा नंबर है, तो इसका पीछे से चौथा नंबर देखो कौन सा आ रहा है, एक दो तीन चार, ये सेमी कोलन वाली साइन। तो पहले तो सेमी कोलन वाली होगी ही होगी, तो इसमें भी दो ऑप्शन आ रहे हैं, ऑप्शन टू आ रहा है, ऑप्शन फोर आ रहा है। अब फिर देखना कि भैया हैच, हैच कितना में आ रहा है, छठा इधर से आ रहा है, इधर से छठा देखो, इधर से एच आ रहा है, तो एच आएगा तो ये ऑप्शन, ऑप्शन आपका टू हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब ये वाला घूमते रहना है कि आपका खुद से आंसर देना। इन द मॉर्निंग सुबह में एक्स एंड वाई जो है टहलने निकलते हैं each other in a park, when they meet each other, जो वाई की जो परछाई है फॉल्स स्ट्रेट इन फ्रॉम। तो परछाई वाला क्वेश्चन अगर आप किए हो तो इस क्वेश्चन को आप वीडियो पॉज करके आंसर देना। अब इस क्वेश्चन में कि in a class there were nine boys and some girls, कि नौ लड़के हैं और कुछ लड़कियां हैं। इन द, तो इस क्वेश्चन को भी भाई आंसर दो। इस तरह के क्वेश्चन आप लोग खुद से ही सॉल्व करो।
इसमें देख के बताना है कि कितने नंबर ऑफ ट्राइंगल इस पे आपके है। Which of the following is a saprotroph, तो भाई कुकुरमुत्ता जो होता है ये सेप्रोट्रॉफ होता है, ये मेरे को भी समझ में नहीं आया दोस्त। अब एक स्विमिंग पूल बनाया गया है, is filled in ten hours by three tankers A B C, तो A plus B plus C मिलके कोई स्विमिंग पूल को दस घंटा में भर देते हैं। The tanker C is twice as fast as B and B is twice as fast as A. मान लेते हैं कि ए जो है किसी काम को अगर एक्स दिन में कर लेता है तो बी जो है उससे दो गुना काम करता है, मतलब वो ए का आधा लेगा। अब सी जो है उससे भी दो गुना काम करता है, तो सी जो है भाई वो आपका इसका बी का आधा लेगा। अब इसका तीनों का वन डे वर्क कितना होगा, one by X plus two by X plus four by X is equal to one by ten. तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा आपका, इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिए कि कितना आ रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग जब सॉल्व करोगे तो x is equal to seventy by निकल के आएगा। तो यहाँ पे पूछा गया था कि how much time will tank tanker A लेगा, तो एक्स सत्तर आया था तो आपने एक्स को भी तो ए माना था ना, तो एक्स का सत्तर आंसर होगा, तो सत्तर घंटा हो गया। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है कि the number of neutrons in a atom is equal to, atom hydrogen एक एटम है, ठीक है, लेकिन ये एच टू होगा तो क्या हो जाएगा, ये हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल हो जाएंगे, ठीक है। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स पूछ रहा है इज एन एटम जो है किसके बराबर होता है, तो आप लोग को समझ में आना चाहिए कि भाई किसी भी एटम के अंदर, किसी भी परमाणु के अंदर जो क्या होता है, इसके जो न्यूक्लियस होता है न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन होता है, ठीक है। और प्रोटॉन जो होता है ये प्रोटॉन इज इक्वल टू हम लोग क्या लिखते हैं, एटॉमिक नंबर लिखते हैं। तो न्यूट्रॉन प्लस एटॉमिक नंबर जो होता है ये मिला के बनता है मास नंबर। क्लियर है। तो पूछा है कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितना होगा, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जो होगा तो ये मास नंबर में इधर चला जाएगा, तो ये एटॉमिक नंबर माइनस कर दो तो ये निकल के आ जाएगा आपका क्या, आपका निकल के आ जाएगा न्यूट्रॉन इन परमाणु, कितना नंबर परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या है, तो ये mass number minus atomic number, ये आपको याद होना चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन का भाई राइट सर्कुलर कोन है, तो आपको पता होना चाहिए कि राइट सर्कुलर कोन की one by three pi r square S volume वगैरह होती है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। पीर पंजाल रेलवे टनल जो है ये कहाँ पर है, जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। क्लियर है। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको आपको सोल्व करना है खुद से ही।
अब यहाँ पे देखो चार आकृति देकर रखा हुआ, पूछ रहा है कि भाई कौन सी ऐसी आकृति है जो यहाँ पे मतलब नहीं करती है, एक दूसरे को क्या नहीं कर सकती है, मतलब अलग है, इस ग्रुप को फॉलो नहीं करती है, तो आपको यहाँ पे बताना है। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ देख के समझ में आ रही होगी कि बाहर अगर पेंटागन है तो अंदर हेक्सागन है, मतलब भाई बाहर पाँच है तो अंदर छः है, बाहर तीन है तो अंदर चार है, बाहर चार है तो अंदर पाँच है, लेकिन इसमें देखो उल्टा है, बाहर चार है अंदर कम हो गया, तो इसलिए इसका ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर। अगला question, who is the author of the speculative fiction fiction book half of what I say. तो भाई राइटर्स के भी आपके बुक्स के नाम याद होने चाहिए, ये भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, देख सकते हो। In a Mendeleev's periodic table the properties of the element are considered a periodic function of their. पूछ रहा है कि कि मेंडलीव की जो आवर्त सरणी होती है, अब देखो ये तीसरा चौथा है, हमको लग रहा है क्वेश्चन पीरियोडिक टेबल से ही पूछा गया है। मेंडलीव की आवर्त सारणी में तत्व के गुणों को उनके का आवधिक स्वभाव माना जाता है, तो ये उसके परमाणु द्रव्यमान होता है, ठीक है। यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान मतलब मेंडलीव की आवर्त सारणी में तत्व के गुणों को उनके परमाणु द्रव्यमान का आवधिक स्वभाव माना जाता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप भाई मज़ा आ रहा होगा आपको। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे देख के बनाया गया भाई TV select the most appropriate term in the given set of. तो भाई ये साथ साथ दिख रहा होगा टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहा है। फिर वही क्वेश्चन यहाँ पर पूछ लिया भाई एज का एज। चलिए इसको हम लोग फिर एक साथ साथ में सॉल्व करते हैं, देखते हैं टाइम तो ज़्यादा नहीं हो रहा ना, चलो ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा, तो इसको हम लोग साथ में सॉल्व करते हैं कि थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ जो आपकी धरती's age will be eight years less than twice Eunice age, Eunice age. अब से तीन वर्ष बाद, इंग्लिश पढ़ोगे ना इस तरह का क्वेश्चन तो इंग्लिश में बड़ा कन्फ्यूजन होगा, इसलिए आप हिंदी कर लेना। अब से तीन वर्ष बाद धरती की जो आयु है यूनिस की आयु की दोगुना से आठ वर्ष कम होगी। तो भाई ये कैसे बनेगा? तो सबसे पहले आपको धरती जो है डी और यूनिस जो है यू, डी इसका धरती का प्रेजेंट एज और यूनिस का यू मान लो कि अभी 2024 जो दिस आपका जो चल रहा है, जिसमें आज का तारीख जो आपका हो गया अक्टूबर आठ अक्टूबर जो हो गया, तो ये जो है आपका इनका एज डी है, इसका यू है। अब से तीन वर्ष बाद धरती की आयु, तो धरती की आयु भाई अभी डी है तो तीन साल के बाद डी प्लस थ्री हो जाएगा। यूनिस की आयु के दोगुना से, तो यूनिस की आयु भी तो भाई तीन साल के बाद के बात करेगा ना, यूनिस की आयु के दोगुना से, अब दोगुना हो गया यूनिस की आयु से आठ वर्ष कम है, तो ये इक्वेशन वन निकल गया। फिर पूछ रहा है इन दोनों की वर्तमान आयु का योग, मतलब डी प्लस यू जो दे कर रखा हुआ है ये इकसठ वर्ष दे कर रखा हुआ है, तो ये ऑप्शन इक्वेशन टू, यहाँ से डी और यू निकाल लेना और धरती की वर्तमान आयु मतलब आपको डी पूछा गया है तो ईजिली निकाल सकते हो, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन दिया हुआ कि type one workers can do three times the work of type two workers, twelve type one workers can complete a task in ten days, how many days would it take type four. भाई मतलब इस क्वेश्चन को आप लोग खुद से सॉल्व करो, आप लोग अगर इस तरह का सॉल्व किया है, ठीक है। अगर आप लोग को डाउट होगा तो इस तरह का क्वेश्चन कमेंट करना, मैं करवा दिया करूँगा वीडियो में ही, ठीक है। टाइम ज़्यादा लगेगा इसलिए मैं नहीं करवाना चाह रहा हूँ। अब honesty is the best policy, ये एक स्टेटमेंट है, तो इसको एजम्पशंस मानना है। क्या बोल रहा है, honest people are policy makers, बोल रहा है कि ईमानदारी एक अच्छी नीति है। और एजम्पशन में बोल रहा है कि honest people are policy maker, ऐसा कोई जरूरी थोड़ी है कि ईमानदार आदमी जो है पॉलिसी बनाएगा। Each policy must contain honesty, each policy, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। तो मुझे लग रहा है कि, अ, दोनों ही ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो है फॉलो नहीं कर रहा। इस तरह के क्वेश्चन भाई अच्छे से आंसर देना, नहीं तो बहुत गलती करोगे। अब इस क्वेश्चन को आप लोग खुद से आंसर करो, ठीक है, क्या आप, अ, वीडियो को पॉज कर लेना। अगला कोई, who is the newly appointed governor of Tamil Nadu. भाई तो अभी भी जो नए नए स्टेट फॉर्म हो रहे हैं, जैसे कि अभी हरियाणा के इलेक्शन होगा, जम्मू एंड कश्मीर का रिजल्ट आया है, ठीक है, फिर झारखंड में होने वाला है, या अभी जो पिछले कुछ राज्यों में जहाँ पे आपके राज्यपाल चेंज हुए होंगे तो उनको भाई जरा याद करके जाना, ये करंट अफेयर्स में पूछ लिया जाता है। इस क्वेश्चन को भी आप खुद से सोल्व करो। अगला क्वेश्चन देखो कुछ है, some fruits are vegetables, some fruits जो है ये क्या है, वेजिटेबल्स, और some vegetables are not edible, तो some vegetables are not edible मतलब कुछ वेजिटेबल जो है खाने लायक नहीं है। अब इसका कंक्लूजन क्या बोल रहा है कि some fruits are not edible, तो सम फ्रूट्स जो है आर नॉट एडिबल, कुछ फल जो है वो खाद्य नहीं है। तो भाई इस डायग्राम से हमको दिख रहा है, ठीक है, कुछ या इस तरह का भी तो ये डायग्राम बन सकता है कि some vegetables are not edible, तो भाई ये ऑप्शन गलत है। Some vegetables are fruits, some vegetable are fruits, ये ऑप्शन टू जो है ये आपको सही लग रहा था, इसलिए कंक्लूजन टू इज़ करेक्ट. तो इस तरीके से भाई मेरे ये 75 क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किया, और अभी तक देखो ये बत्तीस मिनट थर्टी थ्री मिनट में हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। तो बताना यार अगर ये डिस्कशन बेनिफिट लग रहा होगा तो इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे और टाइम निकालेंगे आपके लिए इस वीडियो के लिए, और आप लोग अच्छे से प-, प-, तैयारी करो। और एल पी ओ टेक्नीशियन के लिए सी बी टी वन का भाई अच्छा नंबर लाओगे तब सी बी टी टू में जाकर अच्छा परफॉर्म भी करना। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। So guys thanks for watching this video.